हेलो स्टूडेंट्स, क्या हालचाल। तो बच्चों हम लॉगरिथम का OE-2 अभी डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो पहला जो प्रॉब्लम है that is single correct question, ठीक है। आपको दिया हुआ है लॉग और एक एक्सप्रेशन लिखा हुआ है और उसका बेस 2 है, ठीक है। और आपको x की वैल्यू निकालनी है, बट ऑप्शंस के अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे तो x के बारे में एक रेंज के बारे में बात कर रहा है कि x का वैल्यू किस पर्टिकुलर रेंज में लाए करेगा, ठीक है बच्चों। तो एक काम करते हैं, पहले हम इस चीज को है ना y मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं बच्चों? Y मान लेते हैं, ठीक है। हम पहले इस y का वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहां से अगर मैं देखूंगा तो y is equals to root fifty six plus again root fifty six और ये प्रोसेस चलता जाएगा। इस टाइप की प्रॉब्लम्स को सोल्व करना हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन में और फंडामेंटल ऑफ मैथमेटिक्स दोनों में सीखा है, ठीक है। तो एक काम करता हूं, क्या मैं इस चीज को आगे जो लिखा हुआ है उसको दोबारा से y लिखा जा सकता है। बस एक चीज का ध्यान रखिएगा कि y का वैल्यू जो होगा वो जीरो से बड़ा होगा, क्योंकि अगर क्वाड्रेटिक बनेगा तो y की दो वैल्यूज निकल के आएंगी, तो एक वैल्यू आपकी रिजेक्ट होगी, डेफिनेटली होगी। हो सकता है वो किसी और वजह से हो, बट हाई चांसेस है कि y का वैल्यू पॉजिटिव होना चाहिए। तो चांसेस है कि y की वैल्यू नेगेटिव भी आ सकती है। तो यहां से आ जाएगा y square minus y minus fifty six equals to zero. तो ये बनेगा y minus eight y plus seven equals to zero. That means या तो y का वैल्यू 8 होगा या y का वैल्यू माइनस सेवन होगा। माइनस सेवन जो है वो आप लोगों का रिजेक्ट हो जाएगा। Y का वैल्यू क्या बचेगा बच्चों? 8 बचेगा, ठीक है। तो यहां से अगर आप देखोगे x is equals to log 8 to the base 2 लिख सकता हूं इस चीज को मैं, और 8 को मैं 2 पे पावर 3 टू द बेस 2 लिख सकता हूं। ये 3 आगे आ जाएगा, टू द बेस 2 हो जाएगा, ये आपका 1 हो गया, तो आंसर कितना आ जाएगा बच्चों? 3 आ जाएगा। तो मतलब x का जो वैल्यू है वो 2 से 4 के बीच लाई करेगा, ठीक है। तो option C is correct answer. अगला देखिएगा, the greatest value of this expression. आपको एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है, उसका ग्रेटेस्ट वैल्यू पूछा गया है। एक काम करता, अच्छा x का वैल्यू भी क्या है, 0 से 1 के बीच में दिया हुआ है। तो क्या मैं इस चीज को ऐसा लिख सकता हूं, four x to the base 10 minus log x, ये जो वैल्यू है क्या मैं इसको 10 पे पावर माइनस फोर लिख सकता हूं? क्या मैं इसको 10 पे पावर माइनस फोर लिख सकता हूं? तो ये क्या बन जाएगा बच्चों, 4 log x to the base 10 plus log x to the base ऐसा कुछ बन जाएगा। फोर मैंने कॉमन ले लिया, माइनस माइनस वहां पे प्लस हो जाएगा। अब एक चीज समझिएगा, यहां पे लोग आपने प्रॉपर्टी पढ़ी होगी, ये हमेशा पॉजिटिव होता है जब A and B are on either side of unity, on either side of unity negative होता है अगर आइदर साइड ऑफ यूनिटी। अगर ए और बी दोनों ही वन से बड़े हैं तो ये पॉजिटिव होगा, और अगर ए और बी दोनों ही वन से छोटे हैं तो भी ये पॉजिटिव होगा। बट अगर इनमें से कोई एक वन से बड़ा है, दूसरा अगर वन से छोटा है तो ये नेगेटिव होगा। तो यहां पे अगर आप ध्यान से देखो कि x का वैल्यू जीरो से वन के बीच में है, x का वैल्यू जो है वो जीरो से वन के बीच में दिया हुआ है, तो इसका मतलब ये होगा कि log x to the base ten को अगर मैं t मान लेता हूं वो आपका लेस देन जीरो होगा, वो आपका लेस देन जीरो होगा। तो ये एक्सप्रेशन आपका t plus one upon t बनेगा, जहां पे t आपका क्या है बच्चों, लेस देन जीरो है, तो that means t plus one upon t always less than equals to minus two. ये आपको एक्सप्रेशन पता होना चाहिए। अगर t is less than zero तो ये वाला एक्सप्रेशन होल्ड करता है, और अगर t ग्रेटर देन जीरो होगा तो t plus one upon t हमेशा टू या टू से बड़ा होता है। यस और नॉट? और अगर ये हमेशा माइनस टू से छोटा होगा, that means t plus one upon t की मैक्सिमम वैल्यू माइनस टू होगी। तो इस एक्सप्रेशन की अगर मैक्सिमम वैल्यू माइनस टू है, minus two into four minus eight हो जाएगा। Option D is the correct answer, option D is the correct answer. Clear है बच्चा लोग? चलो क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्या दिया हुआ है? ABC is a triangle right angle at C. अगर राइट एंगल एट सी है बच्चा लोग तो A square plus B square equals to C square कुछ ऐसा बनेगा क्या? क्योंकि अगर राइट एंगल एट सी है ना तो ऐसा कोई सिचुएशन क्रिएट हो रहा होगा, ये ए है, ये बी है, ये सी है, सी के सामने स्मॉल सी, बी के सामने स्मॉल ए, ए के सामने स्मॉल ए, तो C square is equals to A square plus B square. पहली चीज तो हम ये लिख सकते हैं। दूसरा चीज ध्यान से समझिएगा, दूसरा चीज ध्यान से समझिएगा, अगर मैं इसको ए, ए क्या बोलते हैं एक्स मान लूं, इसको वाई मान लूं, तो मेरे पास जो लिखा हुआ है ना वो x plus y upon x y लिखा हुआ है, which can written as one upon x one upon y.
जिसको मैं one upon x plus one upon y लिख सकता हूं। तो मतलब मैं इस चीज को one upon log a to the base b plus c, one upon log a to the base c minus b, log exchange property से अगर मैं देखूं तो ये ऐसा हो जाएगा और ये इस तरीके से लिखा जा सकता है। अब प्रॉपर्टी यूज करेंगे तो ये क्या बन जाएगा बच्चा लोग, c square minus b square. आगे देखते हैं, c square minus b square can be written as what, a square. क्या टू बार ले लेते हैं तो अंदर a to the base a आ जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ओनली टू आपका बच जाएगा। Option B is correct answer. Option B क्या हो जाएगा बच्चों, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो अगला देखिएगा, log alpha beta whole square plus log beta to the base alpha whole square का वैल्यू आपको 79 दिया हुआ है। तो एक काम करता हूं बच्चा लोग, इसको मैं t मान लेता हूं, तो अगले वाला वन अपॉन टी अपने आप बनेगा क्या, और ये वैल्यू आप लोगों को 79 दी हुई है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है ना, क्योंकि देखो ये चीजें अगर आपस में एक्सचेंज हो रही हैं तो ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। मतलब मैं ये बात लिख सकता हूं कि one upon log beta to the base alpha, ये बात मैं लिख सकता हूं। और आपसे पूछा क्या गया है बच्चों, t plus one upon t के बारे में पूछा गया है। तो क्या मैं यहां पे t plus one upon t का होल स्क्वायर ले लूं तो क्या बनेगा बच्चा लोग, t square one upon t square plus two बनेगा क्या, और ये वैल्यू 79 है, प्लस टू कर दोगे ये 81 हो जाएगा। तो यहां से t plus one upon t का वैल्यू या तो 9 आएगा या माइनस नाइन आएगा, या तो 9 आएगा या माइनस नाइन आएगा। ठीक है बेटा। अच्छा, इसके अंदर एक चीज और समझनी है, ध्यान से सुनिएगा। अगर अल्फा और बीटा दोनों ही 0 से 1 के बीच में हैं, अल्फा और बीटा दोनों ही 1 से बड़े हैं, तो t का value t plus one upon t का वैल्यू जो है वो आपका 9 आएगा। और इनमें से कोई एक 0 से 1 है और दूसरा 1 से ज्यादा है तो दोनों ही वैल्यू जो है नेगेटिव हो जाएंगी, उस केस में माइनस नाइन आएगा। तो बोथ ऑप्शंस आर करेक्ट. ठीक है, ये एससीक्यू में दिया हुआ, बाय द वे ये एमसीक्यू है। ठीक है, अगला देखते हैं क्या दिया हुआ है। Log 135 to the base 3, क्या मैं इस चीज को ऐसा लिख सकता हूं, इस एक्सप्रेशन को ध्यान से सुनना, मैं सब जगह पर बेस 3 बनाने की कोशिश करता हूं। ठीक है बेटा, तो ये बन जाएगा कुछ इस तरीके से, बन गया क्या? ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ठीक है बेटा। अब एक चीज और करते हैं, 135 इज वो 27 इंटू 5 होता है, तो मैं इस चीज को लिख सकता हूं 27 into 5 to the base 3 log 3 into 5 to the base 3 minus log 5 to the base 3 log। ध्यान से सुनिएगा, 135, 27, 81, 81 है ना, 81 बिल्कुल, 81 into 5, 81 into 5 to the base 3। Clear है क्या? क्या इस चीज को मैं ऐसा लिख सकता हूं, log 27 to the base 3 plus log 5 to the base 3, ऐसा लिख सकता हूं। प्रॉपर्टी log x y क्या होता है, log x plus log y होता है। ये क्या बन जाएगा, log 3 3 plus log 5 to the base 3 बनेगा क्या? ये तो कुछ भी नहीं, ये तो एज इट इज ही रहेगा, बट इस यहां पे log 81 to the base 3 plus log 5 to the base 3, कुछ कुछ ऐसा बनेगा क्या? एक काम करते हैं, log 5 to the base 3 को log 5 to the base 3 को ए फॉर एप्पल मान लिया जाए। तो ध्यान से सुनना, अच्छा ये वैल्यू कितनी हो जाएगी बच्चों, 3 पे क्या पावर लगाऊं, 27 आ जाए, 3 आ जाए, तो ये बन जाएगा 3 plus a 1 plus a minus a 4 plus a। क्या हो जाएगा बच्चों, यहां से अगर मैं देखूंगा a square plus four a plus three बनेगा क्या, a square plus four a plus three बनेगा क्या, उससे अगला क्या बनेगा, a square minus four a बनेगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, आंसर आप लोगों का 3 आ जाएगा क्या, आंसर आप लोगों का 3 आ जाएगा क्या। चेक करते हैं क्या क्या आंसर आ रहा है। नेचुरल नंबर है, बिल्कुल है, रैशनल नंबर है, बिल्कुल है, प्राइम नंबर है, बिल्कुल है, इंटीजर है, बिल्कुल है, ए बी सी डी चारों ऑप्शन ही करेक्ट है यहाँ पे। तो क्लियर है बच्चा लोग? चलो अगला देखते हैं क्या दिया हुआ है। The value of x satisfying the following equation. ठीक है, तो एक काम करते हैं बच्चों, log x to the base 5 आपको दिखाई दे रहा है, log x to the base 5, इसको मैं t मान लेता हूं। जैसे मैंने इसको t माना, ये तो मेरा t स्क्वायर बन गया, बट मैं इस एक्सप्रेशन को सेकंड वाला जो पार्ट दिया हुआ है इस चीज को ध्यान से सुन, बेस 5 में कन्वर्ट करके बेस एक्सचेंज प्रॉपर्टी लगाकर ऐसा लिख सकता हूं क्या, यस और नॉट? क्या ये चीज अब ऐसा कुछ बन जाएगा, five five minus log x to the base five log five five plus log x to the base five, ऐसा ऐसा कुछ कुछ बनेगा क्या? चेक करो, ये हो गया वन, ये हो गया टी, तो क्या बन जाएगा बच्चा लोग, one minus t upon one plus t equals to one. तो यहां पे आएगा t cube plus t square minus t plus one, one plus t. देखो ये वन से वन तो निकल लिया भाई, ये बनेगा t cube plus t square minus two t का वैल्यू जीरो आ जाएगा, टी कॉमन ले लो, t square plus t minus two का वैल्यू जीरो आ जाएगा। तो टी क्या यहां से टी प्लस टू और t minus one equals to शून्य बनेगा क्या? चेक करो, यही बनेगा ना। तो यहां से तीन पॉसिबल वैल्यूज आ सकती हैं, या तो t का वैल्यू जीरो हो जाए, या t का वैल्यू प्लस वन हो जाए, या t का वैल्यू माइनस टू हो जाए। अच्छा t क्या माना था आपने? Log x to the base five माना था। Log x to the base five या तो जीरो या वन या माइनस टू, तो x का वैल्यू या तो फाइव पे पावर जीरो या फाइव पे पावर वन या फाइव पे पावर माइनस टू। फाइव पे पावर जीरो कितना होता है? वन, ऑप्शन ए करेक्ट है। फाइव पे पावर वन कितना होता है? फाइव, ऑप्शन बी करेक्ट है। और फाइव पे पावर माइनस टू कितना होता है? One upon twenty five, option C भी आपका करेक्ट है। आई बात समझ में? क्लियर है? ठीक है, तो बेस सेम बनाने की कोशिश किया करो, ठीक है बच्चों। अगला देखते हैं, log sixteen x square plus log sixty four two x, ऐसा कुछ लिखा हुआ है क्या? चेक करो। एंड इक्वल्स टू थ्री भी दिया हुआ है, इक्वल्स टू थ्री भी दिया हुआ है। <laughs> ठीक है बच्चा, अब एक काम करते हैं, ध्यान से सुनो। क्या मैं इस चीज को ऐसा लिख सकता हूं log फोर एक्स, क्योंकि x तो मेरा पॉजिटिव होना चाहिए, फोर स्क्वायर एक्स स्क्वायर था, उनको मैंने अलग-अलग कर दिया है। Log sixty four twice of x equals to लिख सकता हूं क्या? इसको मैं एक काम करता हूं, t मान लेता हूं। क्या करता हूं? t मान लेता हूं। बट यहां पे टू एक्स की समस्या आ गई है, तो एक काम करता हूं, मैं इस चीज को ऐसा लिखा हुआ है, क्या इस चीज को log sixty four to the base four log twice of x to the base four ऐसा लिख सकता हूं?
चेक करो बेस एक्सचेंज प्रॉपर्टी। अच्छा, ऊपर वाला तो क्या बन गया बच्चों, थ्री बन गया, और नीचे अगर आप देखोगे log to the base four plus log x to the base four लिख सकता हूं। चेक करो, अगर मैं इसको और आगे चलाऊं तो ये बनेगा थ्री, ये बनेगा वन बाई टू और ये बनेगा वन बाई टी, क्योंकि ये तो इसका उल्टा है, रेसिप्रोकल है। तो अगर मैं इसको और देखूं तो three into twice of t upon t plus two, ऐसा कुछ बनेगा क्या? तो basically t plus sixty upon t plus two equals to three बनेगा क्या? क्या बनेगा ये? T square plus two t, t square plus two t plus sixty is equals to three t plus three two जा सिक्स, एट फाइव बन जाएगा क्या? चेक करते हैं क्या बन जाएगा, t square eight plus minus three five t minus six का वैल्यू जीरो। दो नंबर मल्टीप्लाई करने पे माइनस सिक्स कब आता है, इसको फैक्टराइज करोगे तो ये टी प्लस सिक्स और टी माइनस वन का वैल्यू शून्य बनेगा क्या? टी का वैल्यू या तो माइनस सिक्स होगा या फिर प्लस वन होगा। टी क्या था आपका? Log four to the base x, या तो ये माइनस सिक्स या ये प्लस वन, एक्स पे पावर माइनस सिक्स का वैल्यू फोर या एक्स पे पावर वन का वैल्यू फोर। एक तो ये सॉल्यूशन है, दूसरा सॉल्यूशन यहां से आ जाए। चेक करते हैं, एक इरेशनल सॉल्यूशन आ रहा है, बिल्कुल यहां से आ रहा है। कोई प्राइम सॉल्यूशन नहीं है, बिल्कुल नहीं है। दो रियल सॉल्यूशन है, दोनों ही रियल है, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। वन इंटीग्रल सॉल्यूशन है, बिल्कुल है, ये आ गया। ठीक है, तो कितने सॉल्यूशन हो गए बच्चों? ए बी सी डी, चारों ही ऑप्शन से करेक्ट हैं। अगला देखिएगा क्या दिया हुआ है, ध्यान से समझिएगा। जब भी ऐसा कुछ हो, x के ऊपर कोई पावर हो तो तब तो ना एक प्रॉपर्टी होती है, बट यहाँ पे पावर जो है वो फैक्टराइज हो रही है तो वो हम यूज नहीं कर पाएंगे। तो उससे अच्छा एक काम है, दोनों तरफ लॉग ले लो, दोनों तरफ लॉग ले लो बेस थ्री के साथ, क्योंकि ऑलरेडी बेस थ्री है तो इजी रहेगा। जैसे आप लॉग लोगे ये एक्सपोनेंट तो बाहर आ जाएगा ना, log x to the base three का whole square minus nine by two log x to the base three plus five multiply with what? Log x to the base three log three root three to the base three. Yes और नॉट? तो यहां से अगर मैं देखूं तो इसका तो वैल्यू मेरा थ्री बाई टू आ रहा है भाई, इसका तो वैल्यू मेरा थ्री बाई टू आ रहा है भाई। एक काम करते हैं, इसको हम टी मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं बच्चों? टी मान लेते हैं। तो what this will become t, t square nine by two t plus five equals to क्या आ जाएगा बच्चा लोग? थ्री बाई टू आ जाएगा। <clears throat> T two t square minus nine t plus ten equals to कितना आ जाएगा बच्चा लोग, थ्री आ जाएगा। ऐसा ही तो कुछ बनेगा क्योंकि टू से टू तो नीचे से निकल लेगा, तो ये बनेगा two t cube minus nine t square plus ten t minus three equals to zero, two ten twelve nine three twelve, मतलब टी इक्वल्स टू वन इसका एक सॉल्यूशन है, टी इक्वल्स टू वन इसका एक सॉल्यूशन है। तो फैक्टराइज करते हैं, ध्यान से देखना। क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, टू टी स्क्वायर क्यूब है minus two t square minus seven t square plus seven t plus three t minus three equals to zero. Check करो उसी इक्वेशन को मैंने इसी तरीके से लिखा है कि मैं टी माइनस वन को कॉमन ले सकूं। क्यों? क्योंकि टी इक्वल्स टू वन इसका क्या है, एक रूट है। ठीक है, इक्वेशन देख लो, देखो टू टी क्यूब है, टू टी क्यूब है, नाइन टी स्क्वायर चाहिए, minus two minus seven nine हो गया, टेन टी चाहिए, सेवन थ्री टेन हो गया, और माइनस थ्री सामने है ही है। पहले दो पार्ट से क्या कॉमन आने का है बच्चा, टू टी स्क्वायर, अंदर क्या आएगा बच्चा, टी माइनस वन, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। फिर माइनस सेवन टी, अंदर t minus one plus three, फिर अंदर t minus one equals to शून्य आ जाएगा। क्या क्या ओवरऑल में से t माइनस वन कॉमन ले लिया जाए तो two t square minus seven t plus three equals to शून्य बन जाएगा क्या? ठीक है, two t square minus seven t plus three, two t square minus seven t plus three और साथ में है t minus one equals to zero. आप देखो टू थ्री जा सिक्स, तो क्या मैं इस चीज को ऐसा लिख सकता हूं? क्या लिख सकता हूं? पहले दो में से क्या कॉमन आने का, टू टी, अंदर क्या बचेगा, t minus three minus one t minus three multiply with what, t minus one equals to शून्य। तो यहां से आएगा t minus three two t minus one t minus one equals to zero. तो यहां से तीन वैल्यू आ गई बच्चा लोग, वन बाई टू है, वन है और थ्री है। अब ये देख लेते हैं हमने t किसको माना था भाई, हमने t माना था log x to the base three को, log x to the base three को हमने, ठीक है ना। तो x का वैल्यू या तो रूट थ्री आ जाएगा या थ्री आ जाएगा या ट्वेंटी सेवन आ जाएगा क्या।
ये तीन पॉसिबल वैल्यूज आपकी x की निकल के आएंगी। क्या चेक करते हैं, एग्जैक्टली थ्री रियल सॉल्यूशन बिल्कुल है, एक इरेशनल है बिल्कुल है, एटलीस्ट वन, तीन है तो एटलीस्ट वो तो होगा ही होगा, ये भी है, और जितने भी रियल रूट्स होते हैं वो सारे कॉम्प्लेक्स भी होते हैं, तो ऑप्शन डी भी होगा। मोस्ट ऑफ द बच्चों ने हो सकता है ऑप्शन डी टिक ना किया हो। कॉम्प्लेक्स नंबर सोचते ही इमेजिनरी चीजें याद आती हैं, ठीक है ना, तो इस चीज का ध्यान रखना। Every real number is a complex, मैं ये नहीं बोला कि every real number is a imaginary number, complex है। Complex is a combination of real and imaginary. यहां पे इमेजिनरी पार्ट जीरो है बच्चों। अगला देखिएगा, the solution set of the following equation. इस चीज को सिंप्लीफाई करो, इस चीज को सिंप्लीफाई करो तो क्या लिख सकते हो, x plus y is equal to twenty seven पे पावर टू बाई थ्री, तो थ्री पे पावर टू कितना हो जाएगा नाइन, तो x प्लस वाई का वैल्यू आपका नाइन आ गया है क्या, यस और नॉट। और अब इस चीज को सिंप्लीफाई करते हैं, क्या मैं यहां से ऐसा लिख सकता हूं क्या, चेक करो, लिख दिया। अगले वाले को ध्यान से सुनना, log to the base three है प्लस log थ्री, थ्री का स्क्वायर, इस टू को मैं इसी बेस में कन्वर्ट कर दूं क्या, इस टू को मैं इसी बेस में कन्वर्ट कर दूं क्या, बीच में प्लस माइनस का साइन है जिससे मैं इन दोनों को क्लब कर सकता हूं क्या, ठीक है ना। तो यह यहां से क्या बन जाएगा बच्चों, ये log थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन टू जा एटीन, तो यहां से निकल के मेरे पास क्या आ रहा है बच्चों, एक्स वाई का वैल्यू एटीन आ रहा है क्या, ठीक है। इन दोनों को सोल्व करोगे, एक्स का वैल्यू थ्री, वाई का वैल्यू सिक्स आ जाएगा, या सिक्स और थ्री आ जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। अब एक काम और कीजिएगा, जब आपके पास ऑब्जेक्टिव इस टाइप की चीजें हो, इस पूरे दो इक्वेशन लिखी हुई है, अगर आप x की जगह y, y की जगह x रख दे, कोई चेंज नहीं आता, तो इसका मतलब ये होगा कि अगर आंसर ये है तो ये भी होगा, या फिर अगर आंसर ये है तो ये भी होगा। पहली चीज, पहला काम मैंने ये किया था, x प्लस वाई का वैल्यू नाइन, तो ये दोनों ऑप्शन तो गए, बचा क्या मेरे पास, a और b, a और b। आगे पेन चलाना ही मत, अगर होगा तो क्वेश्चन बोनस होगा जाके, अदरवाइज इसमें से अगर कोई आंसर होंगे तो वो ए और बी होंगे, ऑल दो वो करेक्ट भी थे बाद में। अगला देखते हैं, consider the quadratic equation this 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 this, okay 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 okay, चलो देखते हैं। एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट अगर मैं देखूं, a क्या है मेरा, a है मेरा log 8 to the base 10। क्या मैं इस चीज को 2 का क्यूब बेस 10 लिख सकता हूं, 3 log to the base 10 लिख सकता हूं। ये मेरा a का वैल्यू है। B which is the coefficient of x, b which is the coefficient of x, x का कोफिशिएंट यहां क्या है, माइनस log 5 10, एंड ये जो माइनस एक्स है ये इधर आएगा प्लस एक्स बनेगा तो प्लस वन भी होगा। अच्छा, प्लस वन को मैं टेन टेन ये लिख दूं ऐसा, इस वन को मैंने x का जो कोफिशिएंट था उसको मैंने ये लिख दिया, तो ये चीज मेरी बेसिकली b का value log to the base 10 बन गया। अब बात करते हैं कांस्टेंट की। भाई कांस्टेंट इज व्हाट, ध्यान से सुनना। अब यहां पे ये रहा कांस्टेंट और ये उधर जाएगा माइनस साइन के साथ होगा minus two log to the base 10 पे पावर माइनस वन। क्या मैं इसको minus two log to the base 10 ये भी तो बात बोल सकता हूं, ठीक है। एक काम करता हूं, ध्यान से सुनिएगा। क्या मैं a का वैल्यू बच्चों थ्राइस ऑफ b लिख सकता हूं, क्योंकि b का वैल्यू ये रहा मेरा और इसी को मैंने यहां रिप्लेस कर दिया। B का वैल्यू तो जो भी निकल के आ रहा है उसको एज इट इज ही रख देते हैं एक बार, और C का वैल्यू माइनस टू बी लिख सकता हूं, माइनस टू बी लिख सकता हूं। ये मेरे पास quadratic equation a x square plus b x plus c में ए बी और सी निकल कर आ चुके हैं। क्या बोला है, which of the following quantities are irrational, ध्यान से सुनना। Sum of the root alpha plus beta, क्या ये माइनस बी बाई ए होता है? माइनस बी अपॉन ए, ए की जगह अगर मैं थ्री बी लिख देता हूं, क्या ये माइनस वन बाई थ्री निकल के आएगा? क्या ये इरेशनल है? नहीं है, तो एक तो ये आंसर हो गया, क्या ये आंसर नहीं होगा ना, ठीक है। Product of root, product of root alpha beta, क्या ये सी अपॉन ए होगा क्या? And what is c, which is minus two b, and what is a, which is three b, क्या ये माइनस टू बाई थ्री निकल के आएगा क्या? तो प्रोडक्ट ऑफ रूट भी रेशनल है, तो ये भी आंसर नहीं होगा, ये भी आंसर नहीं होगा। सम ऑफ कोफिशिएंट, सबका कोफिशिएंट कर लेते हैं, a plus b plus c, sum of coefficient तो यही होता है, a plus b plus c, a की जगह थ्री बी, बी की जगह बी, सी की जगह minus two b, four minus ओनली टू बी आएगा क्या? और बी क्या आपका log to the base ten, ये इरेशनल होता है, तो ये बात तो सही है। यही पूछा कि कौन सा इरेशनल है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा क्या, and in the last discriminant b square minus four a c, b square minus four, a की जगह थ्री बी, सी की जगह माइनस टू बी, तो बी स्क्वायर फोर थ्री जा ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर बी स्क्वायर, तो क्या ये five twenty five b square आएगा क्या? देखो ट्वेंटी फाइव तो रैशनल है, बट बी जो है वो आपका इरेशनल है, ठीक है, तो ये भी आंसर हो जाएगा क्या? क्लियर है क्या? ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएँगे बच्चों? Option C and D is the correct answer. ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, अगर ए और बी दोनों इरेशनल है तो एक्स रैशनल हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ से अगर आप देखोगे ना, ए पे पावर बी का वैल्यू एक्स आ रहा है, ए पे पावर बी का वैल्यू एक्स आ रहा है, ठीक है, इसको रैशनल होना है तो एक काम करो, ए को आप ले लो रूट टू, ठीक है, पे पावर रूट टू ले लो, ठीक है, और बी को आप ले लो रूट टू। जब ए पे पावर बी करोगे, पावर से पावर मल्टीप्लाई होगा, रूट टू पे पावर टू आ जाएगा, which is two. Most of the बच्चों ने हो सकता है ये गलत किया हो। इरेशनल पे power irrational can be rational, याद रखिएगा। ए रैशनल है और बी इरेशनल है, then x can be rational. ये बात भी सही है, ये बात भी सही है। ए अगर रैशनल है, ठीक है, ए अगर रैशनल है, ठीक है, इसको कैसे समझे, अगला देख लेते हैं। ए इरेशनल है, ये वाला तो ठीक है, रूट टू पे पावर टू, तो आपका ये तो हो जाएगा, ऑप्शन सी तो क्लियर है। ए रैशनल बी रैशनल, हाँ ये वाला तो वैसे भी हो ही जाएगा, कोई दिक्कत की बात ही, टू पे पावर टू मान के कर लीजिएगा। हम बात करते हैं यहाँ पे, ध्यान से सुनिएगा, ये कैन बी वर्ड यूज हो रहा है ना, इस वजह से ये सारे सही हो रहे हैं, ठीक है ना, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, इसलिए उसने कैन बी यूज किया है। ए रैशनल और बी इरेशनल, ए रैशनल और बी इरेशनल, ठीक है, एक चीज काम करते हैं, ध्यान से सुनिएगा।
ए को मैं टू ले लेता हूं, बी को मैं ए पे पावर बी, मतलब ये वाला एक्स जो था ना मेरा, इसी को उठा के डाल दो ना इस पे, निकल के तो वही आया था, ऊपर वाले डाल दो ना, ठीक है ना, आई बात समझ में। ए तो रैशनल ले लो, बी को आप ऐसा लिख दो ना, रूट टू पे पावर रूट टू पे पावर रूट टू, ऐसा टाइप कुछ, ठीक है, तो उससे आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। क्लियर? चलो अगला देख, ध्यान से सुनिएगा, ये वैल्यू मोर देन वन है, ये वैल्यू लेस देन वन है, तो भैया कैसे सही हो सकता है, है ना, क्योंकि अगर यहाँ पे टू होता तो ये वन होता, बट टू से ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पे base is more than one तो इंक्रीजिंग फंक्शन होता है। यहाँ पे देखो ये मोर देन वन है, ये लेस देन वन है, ये वाली बात तो सही है। यहां देखो ये वैल्यू मोर देन थ्री है, ये वैल्यू लेस देन थ्री है, तो ये वाली बात भी सही है, क्योंकि थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन होता तो ये थ्री है ना, मैं इसलिए बोल पा रहा हूं ना कि ये लेस देन थ्री है, मोर देन, ये एट होता तो थ्री होता, थ्री से ज्यादा है ना, ठीक है। ध्यान से सुनना इस चीज में, देखो ये मोर देन वन है और ये लेस देन वन है, लेस देन वन वाली क्वांटिटी मोर देन वन कैसे हो सकती है, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। तो answer is what, option B and C. Clear है? अगला देखते हैं, चलो ध्यान से सुनिएगा, क्या मैं इस चीज को ऐसा लिख सकता हूं, log x zero point one less than two greater than one by two, ठीक है, ध्यान से सुनना, जीरो पॉइंट वन पे पावर वन बाई टू, जीरो पॉइंट वन पे पावर टू, बेस आपका जीरो से वन है, क्या बोलते हैं, ट्रांसपोज कर दो, बस इनइक्वलिटी बदल जाएगी। तो ये तो क्या हो गया, वन बाई हंड्रेड हो गया, ये क्या हो जाएगा, वन बाई रूट टेन हो जाएगा। तो maximum value of x is what, one by root ten, minimum value is what, one by hundred, and the x lying between A B and D are the correct options. Clear है? ठीक है बच्चों, तो ये आपके ट्वेल्व क्वेश्चन थे लॉगरिथम के OE-2 के। ठीक है बच्चों, आई थिंक आपको मजा आया होगा देख के, जो भी आपके डाउट्स थे वो क्लियर हो गए। फिर भी अगर कोई क्वेरी रहती है तो प्लीज कनेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।